हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। सयूरी एक अनाथ लड़की होती है, जिसका इस दुनिया में कोई नहीं होता है। सयूरी जब सात महीने की थी, तभी उसके माता पिता की मृत्यु हो गई और फिर वो अनाथ आश्रम में ही रहने लगी। अब जब वो पंद्रह साल की हो चुकी थी, तभी वो बाहर की दुनिया में जीने लगी। वो एक ढाबे पर काम करती, जिसके मालिक का नाम कल्लूचंद था। कल्लूचंद एक बहुत ही क्रूर किस्म का इंसान था। बेचारी अनाथ सयूरी से वो बहुत सारा काम करवाता और बदले में उसे बहुत ही कम तनख्वाह देता। सयूरी उसके ढाबे पर स्वादिष्ट खाना बनाती और ख़ास करके लोगों को उसके हाथ की मटन बिरयानी बहुत ज़्यादा पसंद आती। सभी उसकी मटन बिरयानी को बड़े ही चाव से खाते हैं।
आ हा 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 कल्लू भाई, आपके ढाबे की स्पेशलिटी मटन बिरयानी के बारे में क्या ही कहूँ। ये मुँह में जाते ही मैं अलग दुनिया में खो जाता हूँ। अरे सच में बहुत ही स्वादिष्ट मटन बिरयानी होती है। <laughs> जी भाई साहब, धन्यवाद धन्यवाद। खाइए ना, और खाइए, लीजिए। अरे बस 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 कल्लू भाई, अब थोड़ा और दही रायता मिल जाता तो सोने पे सुहागा हो जाता। आ, सच कहूँ तो अरे क्यों नहीं जी, ये लो, लेकिन इतना याद रखना, इस सब के एक्स्ट्रा पैसे लूँगा। <laughs>
कल्लूचंद बहुत ही लालची था। वहीं ईमानदार सयूरी दिन भर चूल्हे फूक फूक कर ढाबे में खाना बनाती। एक दिन ढाबे पर कौशिक और चंदना कहकर एक कपल आते हैं। जब वो दोनों ढाबे के छोटी सी रसोई में चूल्हे के सामने काम कर रही सयूरी को देखते हैं, तभी उन्हें वो बहुत पसंद आती है और उस पर बहुत दया आती है। जब वो उन्हें रायता परोसने आती है तभी,
ये लीजिए साहब, मैडम आपका रायता, और कुछ चाहिए आपको?
बेटी तुम्हारा नाम क्या है?
मेरा नाम सयूरी है मैडम।
अरे बहुत ही प्यारा नाम है तुम्हारा बेटी, सच में तुम बहुत प्यारी हो। और तो और इतनी छोटी सी उम्र में इतना अच्छा खाना भी बनाती हो। ये मटन बिरयानी तो लाजवाब है।
सयूरी, तुम्हारे माँ पापा तुम्हें यहाँ काम करने भेजते हैं?
नहीं मैडम, मेरे माँ पापा नहीं हैं, उन्हें मैंने कभी नहीं देखा। मैं एक अनाथ हूँ। चलो मैडम, अभी मैं जाती हूँ, काम निपटाना है, वरना मालिक मुझे छड़ी से मारेंगे और पैसे भी नहीं देंगे।
सयूरी घबराकर रसोई में चली जाती है। ये देखकर कौशिक और चंदना को बहुत बुरा लगता है और उनकी आँखें भर आती हैं। वो दोनों उस दिन वहाँ से चले जाते हैं, लेकिन अब वो हर हफ्ते में दो से तीन बार उस ढाबे पर आते हैं, सिर्फ सयूरी से बात करने के लिए। एक दिन जब वो आते हैं तभी वो कुछ ऐसा देखते हैं जिसे देखकर उनके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। कालूचंद सयूरी को एक मोटी छड़ी से जोर जोर से बेरहमी से मार रहा होता है। ये देखकर चंदना और कौशिक तुरंत पुलिस को बुलाते हैं और पुलिस वहां आकर,
क्यों रे कल्लू चंद, तेरी इतनी हिम्मत, कि मासूम लड़की की मजबूरी का फ़ायदा उठाता है हाँ? और उससे इस कदर जानवरों की तरह बेरहमी से मारता है। बेशरम आदमी।
आदमी नहीं, ये हैवान है हैवान। इंस्पेक्टर साहब, इस दरिंदे को तो कड़ी से कड़ी सजा देना, ऐसी सजा जिससे ये मरते दम तक न भूल पाए। मैडम। सयूरी एकदम से भावुक होकर चंदना से लिपट जाती है और चंदना और कौशिक सयूरी को कानूनी तौर पर गोद ले लेते हैं। वो दोनों सयूरी को बहुत प्यार देते हैं और ऐसा जीवन देते हैं जिसके बारे में उसने कभी सोचा भी नहीं होगा।
हाय, ये गुड़िया तो बहुत ही प्यारी है मैडम। अ, क्या ये मेरा कमरा है? यहाँ तो कितना मुलायम गद्दा है।
हाँ सयूरी बेटा, ये अब तुम्हारा ही कमरा है और अब से तुम हमें मैडम या साहब नहीं, माँ और पापा बुलाया करो और हम तुम्हें प्यारी सैयू।
ठीक है माँ पापा।
<laughs> हमारी प्यारी सैयू।
हमारी प्यारी सायु।
सयूरी अब स्कूल जाकर पढ़ने लगती है और उसका जीवन एकदम सुंदर तरह से बदल जाता है। सयूरी अब बड़ी हो जाती है। अपने ग्रेजुएशन एग्जाम्स के लास्ट एग्जाम की एक रात पहले जब सयूरी अपने कमरे में बैठकर पढ़ रही होती है, तभी अचानक से उसे एक फोन आता है। Hello, if I am not wrong, आपका नाम सयूरी ही है ना? है ना? जी हाँ, मैं सयूरी ही बात कर रही हूँ। सयूरी, मैं सिटी हॉस्पिटल से नर्स जिया बात कर रही हूँ। आपके मम्मी पापा का बहुत बड़ा एक्सीडेंट हो गया है और उन्हें एक्सीडेंट साइट से अब हॉस्पिटल लाया गया है। वो दोनों क्रिटिकल कंडीशन में हैं और आईसीयू में उनका ट्रीटमेंट चल रहा है। आपके पापा का फ़ोन लॉक्ड था, इसीलिए हमने आपकी मम्मी के फ़ोन में लास्ट डायल्ड कॉल आपका देखा, इसीलिए आपको इन्फॉर्म कर रहे हैं। ये खबर सुनकर सयूरी पूरी तरह स्तब्ध हो जाती है। उसके हाथ से फ़ोन गिर जाता है और वो तुरंत रोते हुए घर के नीचे आती है और टैक्सी ढूंढने लगती है। टैक्सी, टैक्सी, भैया, city hospital. Sayuri city hospital जाने के लिए निकल जाती है। टैक्सी में बैठकर उसके मन में सैकड़ों डरावने विचार आने लगते हैं। नहीं, कुछ नहीं होगा मेरे माँ पापा को। भगवान जी, आपने मुझसे मेरे सगे माँ बाप तो बहुत पहले ही छीन लिए थे, लेकिन अब अब मैं फिर से अनाथ नहीं होना चाहती। मेरे माँ पापा को कुछ नहीं होना चाहिए, उनकी रक्षा करो भगवान जी, please please. Sayuri hospital पहुंचती है तब तक कौशिक की जान चली जाती है और चंदना अपाहिज हो जाती है। चंदना और सयूरी कौशिक के चले जाने से खूब दुखी हो जाती हैं। उसके जाने के बाद तो अब चंदना भी सयूरी को संभाल नहीं सकती थी, क्योंकि चंदना खुद अपाहिज हो जाती है। वहीं सयूरी ने अपने फाइनल एग्जाम भी मिस कर दिए, जिसके चलते उसका ग्रेजुएशन अधूरा रह जाता है।
मुझे माफ कर दो सयू बेटा, मैंने और कौशिक ने तुम्हें इतनी सुंदर जिंदगी दी, लेकिन जिंदगी ने देखो कैसा खेल खेला, अब हमारे साथ ही खेल खेल दिया। ये बहुत गलत हुआ है, पता नहीं अब क्या होगा, तुम्हारा ग्रेजुएशन भी रह गया।
कोई बात नहीं माँ, इन सब में आपकी कोई गलती नहीं है। इन सब का कसूर सिर्फ हालातों का है, आपका नहीं। और आप चिंता मत कीजिए, क्योंकि अब ये सयूरी अपनी माँ को संभालेगी।
मतलब?
मतलब ये कि मैं अब जॉब करके पैसे कमाऊंगी और आपका ध्यान रखूंगी माँ।
लेकिन सयू बेटा, तुझे तो अपना ग्रेजुएशन फिर से करना चाहिए।
आप उन सब की बिल्कुल चिंता मत कीजिए, मैं सब संभाल लूंगी।
सयूरी जॉब ढूंढने जाती है, कई जगहों पर धक्के खाती है, कई इंटरव्यूज देती है, लेकिन उन सब के बावजूद भी उसे कहीं पर जॉब नहीं मिलती। वो बहुत निराश हो जाती है, लेकिन हिम्मत नहीं हारती। बेटा अब क्या होगा?
क्या होना है, सब कुछ अच्छा ही होगा माँ। मैंने तय किया है कि मैं अब मटन बिरयानी बनाकर बेचूंगी। जी हाँ, वही मटन बिरयानी, वैसा ही स्वाद।
लेकिन बेटा,
कोई काम छोटा या बड़ा नहीं होता है माँ। मैं जानती हूँ कि आपने और पापा ने मुझे उस दलदल से बाहर निकाला था और अब मैं फिर से वही करने जा रही हूँ, लेकिन अब फर्क ये है कि ये मेरा खुद का ढाबा होगा।
तू सही कह रही है बेटी, जा जा बेटी, मेरा और कौशिक का आशीर्वाद हमेशा तेरे साथ है। सयूरी अब अपना एक छोटा सा ढाबा बनाती है और उस पर बड़े अक्षरों में मटन बिरयानी वाली का बोर्ड लगाती है। धीरे धीरे लोग उसके ढाबे पर आने लगते हैं और सभी मजे से मटन बिरयानी को खाने का आनंद उठाते हैं।
अरे वाह वाह, क्या जायका है, क्या लजीज बिरयानी बनाई है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अरे मजा ही आ गया इस मटन बिरयानी को खाकर। बहन जी, क्या आप फंक्शंस और इवेंट्स के ऑर्डर लेती हो?
जी हाँ भाई साहब, लेती तो नहीं हूँ, लेकिन अगर किसी को बिरयानी बनवा कर चाहिए तो मैं वो ऑर्डर ज़रूर लूँगी।
अरे ठीक है, तो अगले हफ्ते मेरे बेटे का जन्मदिन है। मैं चाहता हूँ कि आप मेरे बेटे के बर्थडे फंक्शन के लिए 200 से 300 लोगों की मटन बिरयानी बनाएं।
अरे वाह, ठीक है भाई साहब, आप मुझे पता बता दीजिए और थोड़ा सा एडवांस दे दीजिए ताकि मैं सामान ला सकूं।
हाँ जी जी।
इस तरह सयूरी अपने मटन बिरयानी ढाबे को चलाते हुए साथ ही साथ पढ़ाई भी करती है और अपना ग्रेजुएशन पूरा करके मास्टर्स की पढ़ाई करती है। आगे जाकर ढेर सारे पैसे कमाने के बाद वो हर शहर में अपने रेस्टोरेंट खोलती है और एक अमीर औरत बनती है। वो चंदना को ऐशो आराम वाली जिंदगी दिखाती है और दोनों माँ बेटी खुशी से जीवन बिताते हैं। धीरजपुर नामक एक गांव में आलोक और उसकी पत्नी सुनीता अपने बेटे टीटू के साथ रहा करते थे। आलोक का गांव में चिकन ढाबा था, जहां पर वो चिकन के बने पदार्थ बनाकर बेचा करता था, लेकिन आजकल उसके ढाबे पर एक मक्खी तक जल्दी नहीं मंडराती।
पता नहीं अब क्या हो गया है पूरे गाँव को। अचानक से सभी शाकाहारी हो गए हैं क्या?
धीरजपुर में रहना है तो हमें धीरज तो रखना ही होगा ना जी। चिंता मत कीजिए, आ जाएँगे ग्राहक।
तुमने उन्हें स्पेशल न्योता दिया है क्या सुनीता?
जी नहीं तो भला मैं क्यों उन्हें न्योता दूँ? <laughs> क्या आप भी कैसी बातें करने लगते हैं।
नहीं, तुम जो बड़ा बोल रही हो कि आ जाएँगे, हाँ? अरे जाओ जाओ, मैं पहले ही बहुत परेशान हूँ।
आलोक दिन भर मेहनत से चिकन के डिशेस बनाता, लेकिन बस थोड़े बहुत ग्राहक ही उसके ढाबे पर आते, जिस कारण वो बहुत दुखी होता।
हे लक्ष्मी मैया, मुझसे कोई भूल हो गई हो तो माफ़ कर दीजिए, लेकिन मुझसे नाराज़ मत होइए।
पापा, स्कूल की फ़ीस भरनी है, वरना मुझे स्कूल में आने से मना कर देंगे।
अरे ऐसा कैसे मना कर देंगे? मैं मैं कल ही तेरे प्रिंसिपल से आकर बात करता हूँ। उनके लिए चिकन फ्राइड राइस और बटर चिकन भी लेकर जाऊँगा, ताकि वो मान जाएँ।
हे भगवान, जी आप भी ना, सच में।
अब पैसे नहीं है तो क्या करूँ सुनीता? थोड़े दिनों की मोहलत मांग कर आता हूँ ना प्रिंसिपल सर से।
आलोक टीटू के स्कूल प्रिंसिपल के लिए स्पेशल बटर चिकन और चिकन फ्राइड राइस बनाकर ले जाता है, जिसे देखकर प्रिंसिपल चौंक जाते हैं।
ये क्या है आलोक जी? आप इस तरह स्कूल में टिफ़िन नहीं लेकर आ सकते हैं। खाना है तो स्कूल कैंटीन में जाकर खाइए। प्रिंसिपल सर, दरअसल वो मेरा चिकन ढाबा है, लेकिन वो कई दिनों से ठीक से चल नहीं रहा। ग्राहक ही नहीं आ रहे, इसलिए थोड़ी पैसों की तंगी चल रही है। आप ये खाइए ये खाइए तो ना प्लीज़ ये खाइए, आपके लिए ही स्पेशली बनाकर लाया हूँ।
आलोक प्रिंसिपल को ज़बरदस्ती चिकन की डिश खिलाता है, जिसे खाने के बाद प्रिंसिपल बहुत खुश हो जाते हैं और पूरा टिफ़िन सफ़ा चट कर देते हैं।
तो मैं क्या कह रहा था कि आप मुझे फ़ीस भरने के लिए थोड़ी और मोहलत दे देंगे क्या? Please principal sir. जी जी, क्यों नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। आपको जब मन हो तब फ़ीस भर देना। बस मुझे हर हफ़्ते आपके हाथ के बने चिकन डिशेस भेज दिया कीजिए, ठीक है? जी, ज़रूर ज़रूर।
आलोक टीटू के स्कूल के टेंशन तो दूर कर देता है, लेकिन बाकी के टेंशन्स अब भी उसकी राह देख रहे थे। एक दिन चिकन ढाबे पर उसका घर मालिक आ जाता है।
अरे क्यों भैया आलोक, ढाबा तेरे नाम पर है, लेकिन घर तो तेरे किराए का ही है ना, भूल गया क्या? अरे पिछले दो महीनों से तूने किराया नहीं भरा है। जी, मुआफ कीजिए, वो मैं वो मैं, तुम, हम, ये सब नहीं सुनने आया हूँ मैं यहाँ पे, समझे? मुझे पैसा चाहिए, मेरा पैसा। चल जल्दी से पैसा निकाल, वरना मैं तुझे अभी के अभी पुलिस के हवाले कर दूँगा।
आलोक घबरा जाता है और वो पैसा नहीं दे पाता, जिस कारण उसे पुलिस पकड़कर जेल में बंद कर देती है। जेल के अंदर।
हे भगवान, ये सब क्या हो गया जी?
अरे जिसका डर था वही हुआ। अब पता नहीं ये लोग कब तक मुझे इस जेल में कैद करके रखते हैं।
सुनीता जल्दी से घर जाती है और सारे छोटे मोटे नए पुराने जेवर बेचकर वो घर मालिक को जाकर देती है। ये लीजिए, इन गहनों को बेचकर तो आपको किराए के पैसे से भी ज़्यादा पैसे मिल जाएँगे। इन्हें रख लीजिए और अपनी कंप्लेन वापस ले लीजिए।
अरे ठीक है, अगर पहले ही दे देती तो तुम्हारा पति जेल की सैर करने नहीं जाता।
घर मालिक जेल जाता है और अपनी कंप्लेंट वापस ले लेता है, जिसके बाद आलोक को जेल से रिहा कर दिया जाता है। अब आलोक पर अपने ढाबे का फैसला लेने की नौबत आ चुकी थी। बस, बहुत हो गया जी। अब आपको ढाबे का फैसला तो लेना ही पड़ेगा, क्योंकि इस गाँव में रहकर तो कोई भी आपके जायके का स्वाद चखने से रहा। मैं तो कहती हूँ, बेच दीजिए इसे और शहर चलिए। गाँव की जनसंख्या बहुत कम है, लेकिन शहर में वहाँ पर ऐसा नहीं होगा। वहाँ की जनसंख्या भी ज़्यादा है और वहाँ पर ग्राहक भी ज़्यादा होंगे।
लेकिन सुनीता, इस ढाबे को मैंने कितनी मेहनत से खरीदा था, ये तो तुम जानती ही हो ना। खैर, जो तुम कह रही हो वो भी सही है, हमारी भलाई शहर जाने में ही है, लेकिन उसके लिए भी तो पैसे चाहिए ना। हमारे ऊपर इतना सारा कर्ज है, इस ढाबे को बेचकर जो पैसे मिलेंगे वो सारे कर्ज चुकाने में ही निकल जाएँगे।
वो बात भी है जी। आलोक और सुनीता को समझ नहीं आता कि क्या करें और क्या नहीं। फिर भी वो अपने चिकन ढाबे को बेचने का फैसला लेते हैं।
ये लो भाई, इस मकान की चाबी। मैं दिल पर पत्थर रखकर तुम्हें अपना ढाबा दे रहा हूँ, जो मेरी जान से भी प्यारा था मुझे। अरे भाई साहब, सेंटी मत होइए, मुझे पूरा भरोसा है आपके साथ आगे जो भी होगा अच्छा ही होगा। अरे भाई, अच्छा होना और मेरे साथ, ये तो मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है।
आलोक ढाबे को बेचकर जो पैसे आते हैं, उनसे अपना सारा कर्ज चुका देता है। उसके बाद थोड़े ही पैसे बच जाते हैं। आलोक अब अपने दोस्त मटरू के साथ एक नई नौकरी ढूँढने लगता है, क्योंकि गाँव से शहर जाकर रहने के लिए तो उसके पास जरा भी पैसे नहीं बचे थे।
मटरू भाई, मुझे ऐसे नौकरी चाहिए जिससे अच्छी तनख्वाह आए। अरे भाई, आजकल अच्छी तनख्वाह वाली नौकरी मिलना बहुत कठिन हो गया है मेरे भाई, इसीलिए जो नौकरी मिलेगी उससे खुशी खुशी गले लगा लेना।
आलोक को बड़ी ही मुश्किल से एक मिल में नौकरी मिलती है, वो भी दस हज़ार प्रति माह की तनख्वाह वाली। मजबूरी में वो उस नौकरी को करने के लिए हाँ तो कह देता है, लेकिन अंदर ही अंदर उसे इस बात की चिंता सताती है कि वो दस हज़ार में अपना घर कैसे चलाएगा। तभी रास्ते में घर लौटते वक्त चिंता के मारे आलोक रास्ता भटक जाता है। उसे एक खुफिया बंगला दिखाई देता है, जिसकी खिड़की पर वो डॉन पिंटू सिंह को देखता है।
अरे आ, ये मैं कहाँ आ गया? ये तो दूसरा गाँव है। और और ये क्या? इस खंडर जैसे बंगले में ये डॉन पिंटू सिंह? इससे तो धीरजपुर की पुलिस कब से ढूंढ रही है? इसे ढूंढ निकालने वाले व्यक्ति को तो पाँच करोड़ का इनाम भी मिलने वाला है।
आलोक अपने दिमाग की बत्ती जलाता है और फ़ौरन अपने गाँव की पुलिस को उस बंगले पर ले जाता है और पुलिस आखिरकार डॉन पिंटू सिंह को पकड़ ही लेता है।
तुमने बहुत ही समझदारी और बहादुरी वाला काम किया है आलोक। ये दरिंदा डॉन पिंटू सिंह, इसने न जाने कितने लोगों को लूटा है। अब तेरा खेल खत्म डॉन पिंटू सिंह।
आलोक को पैसों का हार पहनाया जाता है और उसका पूरे गाँव के सामने सम्मान और सत्कार किया जाता है। आलोक पूरे पाँच करोड़ का इनाम जीत जाता है। किस्मत ने उसके आगे इतनी मुश्किलें खड़ी की, लेकिन उसे आखिरकार खुशियाँ मिल ही गई। आलोक सुनीता और टीटू के साथ शहर जाता है और वहाँ पर अपना बड़ा रेस्टोरेंट खोलता है। वो तीनों एक बंगले में रहने लगते हैं और आलोक का रेस्टोरेंट कुछ ही दिनों में बहुत नामचीन हो जाता है, क्योंकि सभी को उसके हाथ की बनी चिकन डिशेस बहुत पसंद आती हैं। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएँ कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।